हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है photoshop में आप कौन सा भी जो बिटमैप में जो लोगो है उसको आप कैसे ट्रेस कर सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। अभी देखो इस लोगो को क्लिक करता हूँ मैं। सो अभी देखो इसको ओपन किया मैंने, अभी इसको मुझे ट्रेस करना है। तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर पेन टूल में आता हूँ। तो देखो अभी इधर आपको क्या है कंटेंट अवेयर ट्रेसिंग टूल करके आता है, वो आपको इधर नहीं दिख रहा है। तो इसको लेने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर एडिट में आता हूँ। एडिट में आके आपको क्या करना है, इधर प्रेफरेंसेस करके है। अभी के लिए इसमें जनरल में आता हूँ। सो इसमें आने के बाद इधर क्या है टेक्नोलॉजी प्रीव्यूज करके है, इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अभी आपको क्या करना है, इधर enable content aware tracing tool करके है, इसको एक्टिव करना है। एक्टिव करके आपको ओके बोलना है। सो इतना करने के बाद एक बार आपको क्या करना है, photoshop को क्लोज करके ओपन करना है। ओपन करके आप इधर आएंगे तो देखो अभी इधर मैंने क्लोज करके एक बार ओपन किया है, लेकिन इधर आपको नहीं दिख रहा है। अभी देखो यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं, क्लिक करके होल्ड करेंगे तो देखो नंबर ऑफ टूल्स है, इधर आपको कंटेंट अवेयर ट्रेसिंग टूल करके है, ये आपको दिख रहा है। इधर क्या है एडिट टूल बार करके है, यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद देखो ये आपको ये नंबर ऑफ टूल्स आपको इधर दिखा रहा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको इधर से ऐसे जो एक्स्ट्रा टूल्स है इसको ऐसे थोड़ा नीचे लेता हूँ। लेने के बाद अभी देखो ये है, इसको अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो आपका पेन टूल है इसको यहाँ पे लेना है। ये पेन टूल आपको दिख रहा है। अभी इसको क्या है ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ इधर मैं, तो देखो अभी इसमें ये आ गया। सो अभी इसको डन करता हूँ। सो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे आके इधर कंटेंट अवेयर ट्रेसिंग टूल करके है, इसको लेता हूँ। यहाँ पे क्लिक करो आप। सो ऐसे ही एक एक करके आपको सब पोर्शन को सिलेक्ट करना है। अभी इसको भी क्लिक करता हूँ मैं, इसी तरह इसको भी क्लिक करता हूँ तो ये सब सिलेक्ट हुआ है। अभी एफ सेवन प्रेस करता हूँ तो ये लेयर प्रॉपर्टीज आ गया। अभी देखो इधर क्या है क्रिएट न्यू फिल करके है, यहाँ पे आता हूँ। इसमें सॉलिड कलर है, सॉलिड कलर में आपको जो कलर चाहिए वो कलर क्या है आप ऐसे दे सकते हैं। देखो अभी ऐसा आ गया। सो अभी इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इधर ओके बोलता हूँ। मूव टूल लेके इसको क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। सो इस तरह क्या है आप जो कौन सा भी बिटमैप में जो लोगो है उसको आप ट्रेस कर सकते हैं। अगर ये करते हो तो आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।